दस बारह दिनों के बाद आपकी Youngest Farmer Nikita Choudhary आ चुकी है एक दमदार व्लॉग लेकर SPNF का। तो कुछ बात इस तरह से है कि मैं 10-12 दिन से ट्रिप पर थी, उसकी वजह से मैं खेतों की केयर नहीं कर पाई क्योंकि मैं घर पे थी ही नहीं ना। तो फिर क्या हुआ, मेरे जाने के बाद पूरी तहस नहस हो चुकी चीज़ें, तो आज उन्हीं को मैनेज करना है। तो देखो पूरा vlog.
So hello everyone, welcome back to my new vlog of Prakritik Kheti. So guys, कल मैंने ना व्लॉग मिस कर दिया क्योंकि कल मैं कंफ्यूज थी और थोड़ा मूड भी डगमगा सा गया था। सोचो पूरा 10 से 12 दिन के बाद आप आराम की ज़िंदगी जी रहे थे, आराम की मतलब घूम फिर रहे थे और अचानक से फिर उस घूमने फिरने में स्टॉप लग जाए और फिर आप उस अपनी पुरानी ज़िंदगी में वापस आ जाओ तो थोड़ा बंदा वो हो जाता है ना, क्या बोलते हैं उसे, मतलब कंफ्यूज भी हो जाता है और थोड़ा डगमगा भी जाता है, जैसे मैं डगमगा गई थी। बट चलो अब धीरे धीरे करके मुझे इस कंडीशन को समझना पड़ेगा कि वो स्टॉप लग चुका है और वो दोबारा स्टार्ट रीस्टार्ट नहीं हो सकता है और नेक्स्ट ईयर रीस्टार्ट होगा क्योंकि नेक्स्ट ईयर जाएगा ट्रिप फिर से। तो फिलहाल तो आज का समाचार ये है कि आज मुझे फिर से प्राकृतिक खेती व्लॉग बनाना पड़ेगा। तो आज मैं ये सोच के आई हूँ कि फर्स्ट डे जब मैं घर पे आ गई थी तो उसके बाद मैंने आपको क्या दिखाया था कि हमारी जो फसल मतलब वो क्यारियाँ वाली है ना, उसमें सुंडी बहुत ज़्यादा लग चुकी है। भिंडी हमने लगाई है उसमें भी सुंडी बहुत ज़्यादा लग चुकी है और, और किस में लगी है तो हाँ उसी में लगी है और बाकी जो, जो सब्जियाँ उसमें भी लगी है। तो ये स्टार्टिंग स्टेज है, ठीक है, ये स्टार्टिंग स्टेज है, मतलब अभी हमारा पौधा छोटा है तो अभी से हम उसकी केयर करेंगे, अच्छे से उसकी देखभाल करेंगे, सुंडी पे कंट्रोल करेंगे तो वो पूरी भिंडी हमारी बच सकती है और भिंडी के साथ जो अदर हमारी फसल लगी है, सब्जियां लगी हैं, वो भी बच सकती हैं। अब बचाना कैसे है सुंडी का प्रयोग, मतलब सुंडी पता क्या होती है, चलो सीधा दिखा देती हूँ यार। देखिए मैं बात कर रही थी इस वाली क्यारी की, ये है बंजर भूमि वाली क्यारी जिसमें मैंने लगाई थी भिंडी और क्या लगाया था, घिया। तो घिया सही सलामत है, भिंडी भी सही सलामत है वैसे तो। अभी हमारी ये भिंडी छोटी है तो यहाँ पर अटैक कर दिया है कीट पतंगों ने, जिन्होंने क्या किया है, हमारे इस छोटे से पत्ते को ही बहुत बुरे तरीके से खा लिया है। देखिए जब ये पत्ते को खा जाएंगे तो इसकी ग्रोथ होगी कैसे। तो यही मैं आपको बताना चाहती हूँ कि इस प्रकार के कीट पतंगों से किस तरह से बचा जाए कि हमारे ये पत्ते ख़राब ना हो और हमारी पैदावार भी अच्छी हो। जैसे कि आप देख भी सकते हो कि अभी हमारी भिंडी छोटी है बट फिर भी देखो ये, ये कितनी बड़ी है, मेरे हाथ की जितनी है ये। तो अभी से यहाँ पर भिंडी लगना शुरू हो चुकी है।
तो इसे अब हमें बचाना है तो इसके लिए हम किसका प्रयोग करेंगे? ब्रह्मास्त्र का। आप देख सकते हो ये पत्ते सारे ख़राब हो चुके हैं, इसलिए मैंने इसको पूरा वो कर दिया है। ये छोटे छोटे पत्ते फिर से आ रहे हैं, इनको हम ख़राब नहीं होने देंगे। और जो सुंडी की बात कर रही हूँ मैं, ये देखिए, ये है सुंडी। ये जो लाइंस लाइंस आपको दिख रही है ना, ये सुंडी करती है ये काम। सुंडी क्या करती है, जो जिसके कारण पत्तों का रंग हरा होता है ना, क्लोरोफिल, उसे खा जाती है और फिर कुछ इस प्रकार से हमारा पत्ता हो जाता है और फिर पत्ता क्या हो जाता है, सिकुड़ने लग पड़ता है। देखिए कितना ख़राब हो चुका है पत्ता, इसकी ग्रोथ भी नहीं हो सकती। तो इसीलिए जब ये चीज़ें हावी हो जाएँ तो क्या करना है आपने, पत्तों को काट देना है, निकाल देना है उन पत्तों को, क्योंकि रीग्रोथ हो जाती है पत्तों की फिर से। बट अगर आपका, आपने उसे वैसे ही रहने दिया तो पूरा पौधा ख़राब हो जाएगा और पैदावार भी नहीं आपकी ठीक होगी। तो मैंने यही समाधान करने की सोची है। फिर पत्ते निकालने के बाद हम क्या करेंगे, हम करेंगे ब्रह्मास्त्र की स्प्रे। तो ब्रह्मास्त्र क्या होता है, जिनको नहीं पता उनको मैं थोड़ा शॉर्ट में बता दूं। ब्रह्मास्त्र से, ब्रह्मास्त्र बनाने के लिए आपको पूरे पांच प्रकार के कड़वे पत्ते चाहिए होते हैं और गाय का गुत्र चाहिए होता है। पहले पांच प्रकार के कड़वे पत्ते जितने भी होंगे उनको इकट्ठा कर लेना है, 400-400 ग्राम। फिर आपने क्या करना है, दो लीटर गोमूत्र में उसे उबालना है, फिर उसे स्टोर करके रख लेना है। उसे स्टोर हम कितने मंथ तक कर सकते हैं, सिक्स मंथ तक। इसलिए हमने ज़्यादा क्वांटिटी में बनाकर रख लिया था, तो आज हम उसका प्रयोग करेंगे, क्योंकि आप देख सकते हो काफ़ी ज़्यादा ये बढ़ रही है बीमारी, तो इसे बीमारी को बढ़ने नहीं देना है। और आपको पता भी है साथ में अंगूर की बेल भी है, तो इसमें भी जा सकती है ये बीमारी। तो इससे पहले कि ये बीमारी ज़्यादा फैले, हम इसका पहले ही अच्छे से बचाव कर लेंगे। छोटी सी क्यारी में स्प्रे करनी है ब्रह्मास्त्र की। तो ये रहा हमारा ब्रह्मास्त्र। तो ये पहले पूरा भरा हुआ था, मैंने काफ़ी खेतों में भी किया है और क्यारियों में भी किया। थोड़ी सी क्वांटिटी लगती है इसकी और ज़्यादा पानी डलता है क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो अभी हमने थोड़ी सी क्वांटिटी डालनी है और ज़्यादा पानी डालना है और छोटे से स्प्रे पंप में ही मैं स्प्रे कर दूंगी पूरी अपनी क्यारियों में, पूरी अपनी सब्जियों में। तो फटाफट से मैं इसे ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और फिर करते हैं स्प्रे। जैसे कि मैंने आपको कहा कि ये ब्रह्मास्त्र स्प्रे बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव होती है, इसलिए आप देख सकते हो मैंने बहुत ही थोड़ी क्वांटिटी में इसको लिया है। मैं अपने फूलों में, सब्जियों में हर जगह दे दूंगी ताकि सुंडी जो है वो कहीं भी अपना असर ना कर पाए। आप मेरी वीडियो पे बहुत ही कम ध्यान देते हो। मैंने आपको क्या कहा था कि पानी भी डालना है इसमें, मैंने पानी तो डाला नहीं, आपने क्वेश्चन भी नहीं किया कि आपने तो पानी डाला ही नहीं। तो चलो अभी मैं फटाफट से पानी डाल के आती हूँ, मुझे लगता है आपका दिमाग भी पूरा मेरी तरह ही है। मैंने थोड़ी सी क्वांटिटी में डाला था ब्रह्मास्त्र और बाकी मैंने पूरा भर दिया ये पानी से। आपने भी ऐसे ही करना है, ये नहीं कि थोड़ा पानी डालना है और ज़्यादा ब्रह्मास्त्र डालना है। ऐसे क्या होगा कि ये बहुत ही ज़्यादा, जैसे कि मैंने आपको कहा कि बहुत ज़्यादा इफेक्टिव होता है ये। तो अगर आप ज़्यादा ब्रह्मास्त्र और कम पानी डालोगे तो आपके ये पत्ते जो है ना सब्जी वाले, जिन पे आप बीमारियों को कंट्रोल करने के लिए स्प्रे डाल रहे हो, वो जल जाएँगे। सच में कह रही हूँ, ये नेचुरल चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इफ़ेक्टिव होती हैं। ये मत सोचना कि इसमें कोई केमिकल नहीं है तो ये ज़्यादा प्रयोग करने से ये हार्म नहीं करेंगी, हार्म कर देती हैं। हमने खुद इसके इस प्रकार से हमने भी उटपटांग काम किए थे तो हमें भी फिर भयंकर रिजल्ट मिले थे। बट अब एक्सपीरियंस जैसे जैसे हमें मिल रहा है, हम सुधार रहे हैं अपनी गलतियों को और उन गलतियों को करते भी नहीं हैं। और आपको भी मैं यही सलाह दूँगी कि जैसे बताया गया हो, कृपया करके वैसी ही चीज़ों का प्रयोग करें, वैसे ही घटकों का प्रयोग करें। और अच्छे से हर एक पत्ते पर छिड़काव करना है, ताकि कहीं भी ये बीमारी रह ना जाए और पैदा भी ना हो फिर से। और जैसे कि आप देखो, मैंने जो पहले वाले पत्ते थे वो पूरी तरह से उखाड़ के यहाँ पर फेंक दिए हैं। तो इनको कहीं दूर फेंक देना है, जला ही देना है। और क्या करना है, ये जो स्प्रे है ना, ये हफ़्ते में एक बार ज़रूर देनी है। जब तक ये अच्छे से आपके पत्ते जो है, ये अच्छे से मतलब हेल्दी नहीं हो जाते, तब तक आपने इसकी स्प्रे करते रहना है, हफ़्ते में एक बार ज़रूर करनी है। तो मैं अभी पूरे इस पर इसकी स्प्रे कर दूँगी और फूलों पर भी कर दूँगी ताकि फूलों की बीमारी यहाँ पर ना जाए, फूलों में अगर कभी पड़ जाए तो हमारी सब्जियों को वो हार्म ना करे। कई लोगों को लगता होगा कि हमारे फूलों में ये सुंडी नामक जो बीमारी है, जो ये कीट है, ये नहीं लगता है। तो मैं उनको बता दूँ, उनको इस सच्चाई से रूबरू करवा दूँ कि हमारे फूलों में भी ये बीमारी जो है, ये लगती है। और रिज़ल्ट दिखाऊँ आपको? जैसे देखिए, ये हमारा फूल है, बहुत ही अच्छा सा फूल है ये। और देखिए ये तो ये आप जो देख रहे हो ना, ये पत्ता सड़ गया यहाँ से, ये सारा सुंडी का कमाल है। ये क्या करता है, क्लोरोफिल को खा जाता है, फिर हमारा पत्ता कुछ इस प्रकार से मुरझा कर ख़राब हो जाता है। और ये बीमारी को अगर हम कंट्रोल नहीं करेंगे तो ये पूरे पत्ते को, पूरे आपके पौधे को इसी तरह से ख़राब कर देगा। देखिए, तो ये यही बीमारी होती है। तो इसका एकमात्र प्राकृतिक तरीके से एक ही सोल्यूशन होता है हमारा ब्रह्मास्त्र। इसका प्रयोग ज़रूर ज़रूर करें। हफ्ते में एक बार, अगर ज़्यादा हावी होगी ये बीमारी तो हफ्ते में एक बार ज़रूर करनी है, ठीक है। ये देखिए सुंडी, इसे ही सुंडी कहते हैं। आप भी अपने फूलों में ध्यान से देखें, देखेंगे तो आपको भी इस प्रकार से मिलेंगे वाइट वाइट सी लाइंस। तो ये सुंडी करती है। सुंडी क्या करती है, जैसे ये हरा रंग है ना, तो इस हरे रंग को वो खा जाती है। फिर वो हरे रंग को जब खा जाएगी, क्लोरोफिल को खा जाएगी, तो इस प्रकार से वाइट वाइट लाइन जो है वो बन जाती है। तो इससे पूरे पौधे की ग्रोथ जो है वो ख़राब हो जाती है और हमारा पौधा भी बर्बाद हो जाता है और हमारी सब्जियां, फसल जो भी है वो बर्बाद हो जाती है। तो इसका इलाज ज़रूर करें। और मैं इसीलिए पूरे अपने इस थोड़े से जो क्यारी है पूरे में ही अपने इस ब्रह्मास्त्र का प्रयोग कर दूंगी। आज का ये वीडियो आपको थोड़ा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को ज़रूर लाइक, शेयर, सब्सक्राइब ज़रूर करके जाएं।